बिसमएलारामान रहीम बार वोकेशिनल कोर्स के अंदर इंपिरिसिर तमाम दोस्तों को हम limit पंजाब आर डोस्तों के पंजाब आरगांत्र लाइसेंस के लिए छे महीनों के जो ट्रेंडिंग का टाइम पिरियड है उसके अंदर आपकी ट्रेंडिंग के अंदर एसिस्टेंस करने के लिए सुप्रीम कोड के ओर्डर के तहर दो हफतों का हम नहीं बार्वोकेशनल कोर्स चुरू किया है आज दूसरा दिन है छे हफतों के दो हफतों के अंदर से और पहले हम तीन लेक्शिस करवा चुके हैं आज चौथा लेक्चर है और आज सिवल के अगर आपने वकालत करनी है उसके लिए प्रॉबब्ली एक बहुत इंपॉर्टन लेक्चर है क्योंकि इंट्रड़क्शन टू सिपी सी आप कहते हैं यह कोड ऑफ सिवल प्रॉसीजर उन्हें सो आठ का कहते हैं उसके जाविये से बेसिक प्रिंसिपल्स वगारा क्या है कि आप अप्तदा के अंदर सिवल कोड के अंदर प्रैक्टिस किस तरीके से शुरू कर सकते हमारी खुशकिसमती है कि इस चीज के लेक्चर देने के लिए हमारे पास एक ऐसे दोस्त मौजूद हैं जिन्होंने सी पी सी को यह सिवल कोड को दोनों जाबियों से यानि बेंच की तरफ से भी देखा हुआ है और बार की तरफ से भी देखा है हमारी खुशकिसमती अर प्रोफेशन की खुशकिसमती के हमारे द बेशमार और इनके लिए एक अतमगा इम्तियास ये भी है कि सिबल जजज और जिडरेशन मैजिस्टेट छे साल के लिए लहुर गुजरांवाल और जफरवाल में रह चुके हुए तो अज़ा है कि दोनों की दोनों साइड़ों से इन्होंने बेश प्रोफेशन को बीच में देखा हुए और आपको ये बेश्याब कर सकते हैं कि वकील तो बेशमार चीज़ अपने पॉइंट अब यू से थियार करके ले जाता है लेकिन जजज को क्या रिक्वाइर्मन्ट ह यहां पर आना और इस तरह के सेमिनार्स को देखना I have been told by Sir Muhammad Ahmad Qiyum that you are all or most of you are young entrants in the field of law First of all I would like to welcome you all और इसके साथ साथ आपको मुबारिक बार दूंगा के for the very first time in the history of Pakistan Legal Education में इस तरह के Reforms आ रहे हैं कि Supreme Court की judgment के बाद आप हम यहां पर बैठें एक law को बन्यादी तोर पर और उसकी basics को discuss करने के लिए कि हम सीख सकें कुछ law college से बाहर निकल के law college से बाहर निकलने के बाद आपको तो बिल्कु सीधा profession में एंटर होना इसके दरम्यान में एक phase का होना बहुत जरूरी है learning phase का वो चलती रहेगी आपकी सारी उमर आपके साथ साथ वो जो purpose serve कर रहे थे पहले वो आपके seniors के offices ये purpose serve कर रहे थे अब तो somehow लगता है कि profession में शायद ये purpose उस तरह से serve नहीं हो रहा तो we have to find some alternatives and this alternative is something very good and unique first of all जो topic है हमारा that is introduction to the basic principles of civil law basic principles of civil law में जो सबसे पहली चीज आप एक चीज आप note कर लें इस lecture को start करने से पहले आप लोगोंने law की school में ये बात पढ़ दिये that there is a broad classification of rights civil rights and public rights जो public rights हैं उनको protect करने के लिए there is a criminal justice system और जो civil rights हैं उनको protect करने के लिए there is a civil administration of justice system ये दोनों parallel काम कर रहे हैं कुछ कुछ चीजों में हम कभी कबार confuse हो जाते हैं और एक young entrant का थोड़ा बहुत confuse होना बनता है because कि ये चीज़े इतनी simple नहीं है जितनी एक experienced lawyer को नजर आ रही होती है being young entrant आप देख रहे हैं कि आपके पास session course है district course है special course है banking course है consumer course है तो आपको ये देखना है कि इन में की definition को देख लिए what is a civil court this is the court अगर प्रोजेक्टर दोनों साइट पर चल रहा है this is a court that deals with the private controversies any controversy that arises between two persons or two parties in their private capacity उनको take up करने के लिए उस controversy को solve करने के लिए हमने एक court court एक administration of justice civil administration of justice का system जो है वो build किया and that system that particular house is called a court जहाँ पर हम पुरा इससे अगर आप थोड़ा सा पीछे चले जाएं तो पुराने जमाने में we can see कि हमारे पास पंचायत थी तो पंचायत हमारे लिए क्या काम करते थी civil disputes को resolve करते थी और civil disputes को resolve करने का organized तरीका हमने क्या निकाला we established civil courts civil courts की इसमें आपके पास अगर सवाल हो किसी का कि government institutions भी हो सकते civil institutions civil parties भी हो सकती है कोई भी ऐसा शक्स जिसका कोई civil right infringed होता है that very person can go to the civil court questions अगर कोई करना चाहिए तो he will be raising hand and I will be responding at the same time अब यह जो civil courts है इनको classify किया गया है कुछ चीज़ों कुछ इसको इसकी division है हमारे पास जो basic law है जो constitute करता है हमारे लिए civil courts that law is called the Punjab civil courts ordinance 1962 that very ordinance creates civil courts for us जैसे मैंने आपको पहले का there will be an organized system और उस organized system का कहीं पर लिखा होना जरूरी है उस पर कोई legislation होना जरूरी है तो this is the legislation जो हमारे लिए basically civil courts को constitute कर रही है in contrast with the CRPC अगर आप लोग CRPC पढ़ चुके हैं तो CRPC में आप देखेंगे section 6 CRPC के अंदर section 6 जो है that constitutes criminal courts यहाँ पर CPC constitute नहीं कर रही किसी court को हमारे पास एक अलाइदा सिला है पंजाब civil courts ordinance जो हमारे लिए civil courts को constitute कर रहे है इसकी categories जो define की गई है section 3 of the civil court पंजाब civil courts ordinance में यहाँ पर एक बहुत बुनियादी नुकता जो मैं आप लोगों को समझाना चाहूंगा that there is a difference between a court and a judge court is an organization and a judge is a person who might be heading one aspect of that at that organization judge जो है उसका character he is presiding a court but he alone cannot be called a court हमारे पास तो classification है civil courts की that is district judge district judge भी civil court की definition में है additional district judge यह भी civil court की definition में है and a civil judge यह भी civil court की definition में है तो जब भी बात civil court की की जाएगी तो यह तीनों classes categories उसके अंदर शामल होंगी आप लोग रोज़ाना पेश होंगे अभी हो भी रहोंगे हमारे high court के पास sir original civil jurisdiction है सिंध के अंदर तो आप दमीनिक मालियत की वहाँ पर high court में जबाँ करा सकते हैं हाई कोर्ट जहां पर कुछ केसे सुन सकती है जैसे 372 का दावा है वहाँ पर negotiable instrument है तो high court can itself try that course in its original jurisdiction otherwise civil claims के लिए trial court है district courts हमारे पास civil system के अंदर अब यह जो तीन categories of civil courts है these are beside two categories एक small causes court है और second कोई भी और court जो enact कर दी जाएगी किसी भी law से जो enforced है this is all section 3 there are three partitions or classifications of civil court the first one is district judge the second one is additional district judge and the third one is civil judge कोई question हो तो मैं answer करने के लिए क्या है small causes court का CPC में नहीं है small causes court के ordinance है 2002 का that says कि अगर आपका कोई subject matter उसकी value एक लाग से कम है तो वो claim civil court के पास नहीं जाएगा एक special court create की जाएगी that is called small causes court that court will be heading and adjudicating that particular matter और उस matter को सुनने के लिए उसका procedure CPC के इलावा small causes court सेक्ट अगर आप पढ़ें तो उसके अंदर लिखा हुए trial का पूरा procedure उसके अंदर लिखा हुए सिर दोजर बीस की और इकेस की जो अमेंडमेंट्स आइंटी बलकि अठारा की जो अमेंडमेंट्स आइंटी इसमें तो फारेंग नहीं करा दिया सारे के सारे के सारा small causes court इसके साथ जो अमेंडमेंट्स आइंटी वहां पर कोई इस तरह की ड्रीयन सीपीसी में पहले नहीं थी कि यह वाला क्लेम वह court सुनेगी और इतनी है माहूंट का क्लेम सिर्फ और सिर्फ जो वैल्यू की जुरिस्टिक्शन है that is available in CPC small causes court के बाले से पहले कोई नहीं था section 7 में अभी पट रहूना section 3 उसके इलावा तो कोई नहीं है उसके इलावा तो कोई नहीं है अब आ जाएं what is a district judge and the additional district judge बड़ी बुनियादी सी बात है district judge ऐसा judge जो हेड कर रहा है section 2 के ताहिद एक district को additional district judge जैसे के नाम से जाहिर है district judge के साथ additional लोग attach कर दी जाते हैं काम के वाले से इनकी PARS का कोई फरक नहीं है इनकी PARS में कोई भी आप difference नहीं देखेंगे और इसके लिए legislation available है अगर आप इसी law का the civil court ordinance का section 6 additional district judge shall discharge such functions of a district judge जो भी functions होंगे district judge के वो ही functions जो हैं वो perform कर रहा होगा additional district judge and in the discharge of those functions he shall exercise the same PARS as the district judge और उसकी PARS भी बिलकुल सेम होंगे तो इस तरह से हमारे पास जो category अगर आप formula पे category लेना चाहें तो there is one court that is called district judge जिनकी PAR जो है वो equal है और उसके बाद second category tire के हिसाब से हमारे पास आ जाजएगी civil court civil court जैसे के आप लोग बन्यादी तोर पे पढ़ा होगा आपने civil court की classification है फर्दर high court की तरह से in three classes civil judge class one civil judge class two and civil judge class three इसका purpose हम आने वाली slides में इंशाला दला पढ़ेंगे कोई question हो इसके लावा district court civil court की मैं दुबारा आपसे एक बात आपको repeat करना चाहूंगा civil court की classification जब भी आप देखेंगे there is a district court there is an additional district judge and thereafter there is a civil judge civil judges are further classified into three classes civil judge class one civil judge class two and civil judge class three sir so all determination of value that is the topic determination of value suit valuation act का काम है to be read with court fees act अब court fees act में कोई एक formula नहीं है value determine करने का एक formula ये है कि subject matter अगर फर्ज करें sale consideration या specific performance के suit में आप चले गए तो वहाँ पर value का क्या determine करेंगे आप वहाँ पर value क्या होगी जो consideration price है that will be the value और अगर आप recovery of possession में चले गए तो value क्या होगी उसी सूप property की अगर आप recovery में चले गए तो क्या value होगी जो property की value है तो ये दोनों different हो सकती है इसी तरह से जो दावे है small causes का जो subject matter अगर एक लाख रुपे का है तो that will be going to small causes court और otherwise ये speedy remedy के लिए एक अलादया से court बनाए गए थी एक forum जैसे आप देखा होगा special judicial magistrates हैं तो थोड़ा speedy काम करने के लिए जो हमारे summary procedural trials हैं उनको conclude करने के लिए हमने special judicial magistrate बनाया इसी तरह से हमने civil में जो छोटे claims थे उनको hurry up dispute resolve करने के लिए हमने ये court बना ली small causes इतनी effective नहीं है आप इसको देख भी नहीं रहोंगे कि इतना चाल रहा हो और dispute वाकई उसके procedure के तहर डिसाइड हो रहे हो अपरेटिव तो है law तो उसी तरह exist करता है और लहौर में तो establish भी है बाकी जिलो में भी notification है लेकिन चुके हम उस तरह से claim लेके नहीं जाते तो दूसरी courts में ही claims चल रहे है most of the times आप कर सकते हैं थोड़ा research कर लीजेगा उसके बाद आपको कोई नहीं रोकेगा अब ये court establish करने के बाद कोई भी अदारा काइम करने के बाद उस अदारे को अख्तियार समाद दिया जाएगा जूडिशरी ये जूडिकेचर का rule है constitutional rule कि कोई भी court कोई भी अदारा जो अदालती अदारा है वो वो वाली jurisdiction exercise नहीं करेगा जो jurisdiction उसमें वेस्ट नहीं की गई ये constitutional rule ये rule तमाम courts पर लाग हूँ है civil courts पर भी लाग हूँ है अब civil courts को jurisdiction कौन देता है और jurisdiction की types क्या है जब तक अख्तियार समाद नहीं होगा तब तक अदालतें अगर 50 भी और बना लें small causes court किसी भी तरह से तक्सीम करते जाएं हम उन में काम लेकर नहीं जा सकते तो अख्तियार समाद जो है अख्तियार समाद who will be listening to our matters who will be listening to the civil disputes ये बड़ा हम सवाल है और 95% of the controversies initial 5-6 मादावे की उमर में इसके इड़ गूमती रहती है इसका एक formula है अगर ये formula आप cram कर ले तो it will be very beneficial to you all और ये formula कोई difficult नहीं है ये जो पाँच jurisdictions मैंने लिखी है ये इसी formula के तहत आप में रट लेनी है the first one I am reading out the headings first one that is ultimate jurisdiction या general jurisdiction under section 9 of the CPC this is called or it may be called general jurisdiction और इस पे आपने बहुत सारी judgments पढ़ी होंगी the civil court is the court of alternate jurisdiction second territorial jurisdiction किसी खास इलाके में कौन सी मखसूस अदालत कौन सी मखसूस civil court इस बात को सुनेंगी and the third one is pecuniary jurisdiction with regard to the value जो substance है जिसको आपने adjudicate करना है उसकी value के इसाब से अब ये जो तीन है first, second and third basically these are the jurisdictions और ये इसी reference के साथ है first come the first second comes the second and third comes the third अभी मैं आप पी बात इंशाला समझा पाऊंगा आने वाले lecture में why I am calling the one thing first and the second thing second and the third thing third अभी जो इसके बात है subject matter jurisdiction at number four and at the personal jurisdiction at number fifth these are basically exceptional clauses exceptional clauses लेकिन अगर इन पाँच को आप इसी तरह से क्रैम करें तो hundred percent आप jurisdiction का topic जो है वो confusion से बाइर निकल के इसको समझ सकते हैं तो पहली jurisdiction जिसको हमने कहा ultimate या general jurisdiction and section nine of the CPC आपके दर्मियान में बैठा एक जजज ही क्यों फैसले कर रहे हैं आप कहीं और पर क्यों नहीं कर रहे हैं किसी और जगा पर आप जाके फैसले क्यों नहीं कर रहे हैं पंचायद में क्यों नहीं कर रहे हैं section nine says section nine में आपके सामने पढ़ना चाहूंगे courts to try civil suits unless barred cram कर लें इस जुम्ब लेगों चोटा सा पांच छे लफ्स हैं the court अभी एंडरलाइन वाला portion में पढ़ने जा रहूं आप सब के सामने यह एंडरलाइन है अगर slide पे एक मिनिट के लिए सब देखें तो सब को पता चलेए the courts shall have jurisdiction to try all suits of civil nature तो बात किसकी हो रही है civil court की civil judge की बात नहीं हो रही है civil court की बात हो रही है the courts shall have jurisdiction to try all the suits of civil nature तो यह जो courts, civil courts हमने constitute की अभी थोड़ी देर पहले पड़ा इनके पास क्या jurisdiction इनको primarily दे दी गई sir क्या jurisdiction दे दी गई to try all the suits of civil nature इसका मतलब यह है कोई भी तनाजा कोई भी तनाजा कोई भी तनाजा जो civil nature का होगा कोई भी तनाजा यह मैं 1908 की जो CPC है उसकी बात करूं 1908 में legislation हम अकसर कहते हैं कि legislation is orthodox पुरानी है लेकिन मैं 1908 की आपको legislation बताना लिए असूल पुराने नहीं होते हैं सच बोलना चाहिए यह कब का है क्या बदल दें यह जितना पुराना होगा उतना अच्छा होता जाएगा यह refine होके हम तक पहुंचा है तो यह जो legislation है यह भी refined है क्योंकि यह test phase कर चुकी है यह गलत आज तक थाबत नहीं हुई तमाम सूर्स तमाम तनाजाएत हर dispute इसप्यूट सिवल को सुन सकते है हर डिस्प्यूट आइं रिपीटिंग हर डिस्प्यूट एक्सेप्टिंग कौन सा नहीं सुनेगी जनल केटेगरी आगी आप यह पास स्वर्स अंडरलाइन आपने देठी है तमाम सूर्स अभी हम बात करेंगे कौन से तमाम सूर्स कितने हैं ये नमबर में दस हैं बीस हैं पचास हैं सौ हैं जितने भी डिस्प्यूट कोई ऐसा तनाजा जो सिवल नेचर का होगा उसकी जुरिस्टिक्शन किसके पास है सिवल कोट के पास है एक्स एक्सेप्टेंग किस चीज़ को बायर निकाला है इस कैटेगरी से ये बड़ा दाइरा बना दिया इसमें से किसको बायर निकाला है ऐसा तनाजा जिसकी बाबत कोई एक्सप्रेस बार मोजूद हो हास तोर पर बट इस बार एन्यों थिए लेट मी नो रुकावट मानी नहीं है आप इसको रीचेक करिए अथारिटी कोई असूल कोई रूल बार है ऐसी चीज़ ऐसा असूल जिसमें expressly लिख पढ़के jurisdiction civil court की बार कर दियो वो मुकदमा civil court नहीं सुनेगी मैं फिर repeat कर रहा हूँ तमाम मुकदमात सुनेगी जो भी civil nature की definition में आ जाएगा हर वो मुकदमा सुनेगी और accepting कौन सी चीज नहीं सुनेगी जिसकी बापत express बार है दूसरी कौन सी कैटेगरी के सूर्स नहीं सुनेगी जिसकी बापत implied bar मौजूद है और तीन सा कौन सी कैटेगरी के सूर्स नहीं सुनेगी ये 2018 में amendment आई थी general or special law जिस subject matter के related ये मौजूद हो उसको civil court नहीं सुनेगी कुछ बात की समझ आई हर तनाज़ा अब ये पैदा भी हो रहे हैं खतम भी हो रहे हैं खतम किस तरह से हो रहे हैं नए नए सूर्स नए नए कोर्स बनती जा रही हैं तो civil court की jurisdiction general or special law या implied law एक्सप्रेस बार implied बार के तहर block होती जा रही है revenue की हमने court बना दी तो revenue के सारे मामला revenue में भेज़ दिये और civil court का अख्तियार हमने उस पे कम कर दिया कोई सवाल हो अब इसकी examples एक दफा देख ले बार्स की principle सब को समझ आ गया अब कोई भी civil court जो हमने constitute की civil court वो कोई भी मुकदमा सुन सकती है जो civil nature का होगा बार्स क्या है express, implied और general or special law की existence अब examples देख लें आप आप revenue matter section 172 किस किस ने पढ़ा revenue act का land revenue act का आप में से किसी ने section 172 पढ़ा एक लंबी list बनी हुई है और वो list क्या कह रही है कि जनाबे civil court आप ये वाले मुकदमाद नहीं सुनेंगे बात में नहीं समझ गए है एक लंबी लेशता है कि जनाब आप ये वाले मुकदमाद नहीं सुनेंगे आपकी jurisdiction से हमने निकाल दिया और constitutional rule मैंने आपको क्या बताया कि जब तक किसी court के पास jurisdiction नहो वो मुकदमे की समाथ नहीं कर सकती अब इसके इलावा रेस जूटी कर्टा आप सब जानते होंगे court को क्या कह दिया एक ऐसा मुकदमा जिस पर पहले से फैसला हो चुक है असान लफ़ों बात करो जिस पर पहले से फैसला हो चुक है आप उसको दुबारा नहीं सुनेंगे isn't it a bar isn't it a rule रोक दिया गया authority दे दी गई कि आप आप इसको इसके तैट नहीं सुन रहे third one एक और example bar to suit intersection बारा दो अगर fraud, misrepresentation ये want of jurisdiction commit हुई किसी judgment ये order में तो वो कहते हैं कि दुबारा से आप उस नया suit file नहीं करें civil court नया suit नहीं सुनेगी ऐसे ही है civil court नया suit नहीं सुनेगी ये है express bars second implied bar कोई आपके पास मिसाल हो implied bar की एक तो सामने लिखी है constructive rest duty काटा आपने सुने what is constructive rest duty काटा I am sorry अगर आपको एक relief किसी वक्त पे available था और आपने उस relief को छोड़के कोई और बाकी का relief मांग लिया तो आप subsequently दावा दायर करके वोगला relief नहीं मांग सकते जो आपने छोड़ दिया तो this is an implied bar जब भी आप next time civil court के पास जाएंगे तो civil court will say no sir we will not be entertaining you और तीसरा जो अभी 2018 के बाद कैटेगरी आई अब ये 2018 से पहले ये जो general और special laws थे न ये सारी की सारी आपको exceptions implied bar में मिलेंगी अगर आप आम मेरे रजा साब की किताब भी पढ़ेंगे तो ये सारी की सारी special laws की बार जोनोंने implied bars के अंदर रखी चुकि अब हमारे पास 2018 के बाद एक एक clause आ गई कि ऐसा मुकदमा ऐसा subject matter जिसकी बाबत कोई general या special law मुझूद हो वो वला मुकदमा वो वला तनाजा civil court नहीं सुनेगी कौन कौन से हो सकते हैं मिसाले मैंने आपके सामने लिखी है फैमिली के dispute civil court के पास लेकर जाएंगे अब क्यों नहीं लेकर जाएंगे वोई जाज साब है वोई फैमिली सुन रहे है उनके पास civil judge आप क्यों नहीं लेकर जाएंगे because there is a special law there is a general law regarding family disputes इसलिए हम civil judge साब के पास नहीं जाएंगे पंजाब rented tribunal किस किस ने सुने हैं पंजाब rented premises act तो आप rent का मामला civil court के पास लेकर जाएंगे क्यों नहीं लेकर जाएंगे और अगर आप ले जाएं तो क्या civil court को उसको सुनना चाहिए नहीं सुनना चाहिए banking के disputes हैं तो banking का law मुझूद है ठीक है इसी तरह से consumer laws मुझूद है इसी तरह से labor courts मुझूद है इसी तरह से gas utility court मुझूद है इसी तरह से small causes courts मुझूद है and so on लंबी list अब सवाल ये है I'm sorry सवाल ये है कि आपने एक दावादायर कर दिया आपको लगता है कि ये civil nature का dispute है और आपने उस पर दावादायर कर दिया और opponent council जो है उन्होंने आगर this suit is barred ये नहीं चल सकता this court has no jurisdiction to detain this suit तो मुझे अपना है onus किस पर होगा ये थाबित करने का this suit is barred जी जी जो object कर दो उस पर हो कर वो बताएंगे किस law के तैद बार एक तो आपकी अपनी expertise है आपकी अपनी expertise क्या है आपकी अपनी expertise ये है कि आप कभी वो दावादायर मत करें जिसकी बाबत आपको पता है कि इसकी बाबत कोई express bar मुझूद है या कोई implied bar मुझूद है या इसके related कोई general या special law मुझूद है अब वो दावादायर ना करें और अगर आपने अच्छी खास study के बाद किसी civil dispute के उपर दावादायर कर दिया और किसी ने objection राय चलते गर दिया कि ये तो बार है तो the onus is on the other party to let you know how this particular suit dispute is bar जुरिस्टिक्शन को determine करना court की basically जुमेदा लिए देखे constitution ने court को ये कहा है कि आप कोई ऐसा dispute समात नहीं करेंगे जिस पर आपको एक्तियारे समात नहीं दिया गया ये court को कह दिया constitution ने ये law ने कह दिया तो ये court के पास एक्तियार है और court की duty है to determine कि देखे उस मामले में जब भी आपको पता चले तो आप उसको redressal के लिए application दें negligence I don't think it is a proper word to be used further than authority लेकिन somehow this happens हम usually जब पहला दिन है तो हम दावे को इस नजर से देखी नहीं रहे होते हैं जिस नजर से हमें देखना चाहिए पहले दिन हम दावे को इस नजर से देख रहे होते हैं पकील साब में फीस ले ली है अब इसको चलें स्टे देदें फिर नेक्स टेट पर देख लेंगे और दिस इस ड्रॉंक प्रैक्स हमें पहले दिन इस नजर से देखना है कि इदर देश सूट इस प्रोसीडिबल इन इस वृट आउट और अगर वह प्रोसीडिबल है तो हम आगे चलेंगे देखें आप गौर करें स्कीज की स्कीम के में स्कीज स्कीम है उसमें सबसे पहले सैक्शन 9 पे इफ़त्यारे समात रखनेंगी क्या जुरू है इसको कहीं अंड पे रखा जा स सब्सक्राइब दिस इस लॉजिकल अरेंजमेंट आफ तेंग्स लॉजिकली सबसे पहले आपके सामने मैंने सेक्शन नौ पढ़ा है यह हमने इसको देखना है जरूर इसको लाजम पहले देख लें ताके बाद में जाके हमें यह न फीलो कि यह तो चलना ही नहीं था और इतन रिजिस्टर इसका जरूर बनाएगा यह पहला फॉर्मल की इसका एक रिजिस्टर जरूर बनाएगा जिसमें इसी तरह से आप categorization करेंगे सबसे पहले एक साइड पर आप express बार्ज लिखते जाएंगे एक के बाद एक एक के बाद एक एक के बाद एक एक के बाद एक जब आप case पढ़ते जाएं senior का पढ़ें court में देखें judgments पढ़ें तो जितनी आपको बार्ज नजर आएं आप वो लिखते जाएं एकस्प्रेस में उसके बाद implied bars लिखते जाएं जो भी आप judgments में पढ़ें कि इस वज़ा से impliedly इसको बार कर दिया गया था ये नहीं सुना गया ये implied bar है लिखते जाएं special or journal laws जो exist करते हैं वो लिखते जाएं तो आपके पास within a period of one year or two years एक अच्छा खासा register होगा जो 99% of disputes को cope up जरूर करेगा तो begin with this formula at the very initial stage of your practice second मैंने आपको का था कि हमने याद करना है एक formula के तहर सबसे पहला हमने formula याद किया that is original or ultimate jurisdiction एक line में शायद भूल गया civil court को हम यह भी कहते हैं this is the court of ultimate jurisdiction why we call it the court of ultimate jurisdiction ultimate का मानी ही मैं आपको बदा दो that is called हत्मी जिसके बाद कुछ ना हो why we call it court of ultimate jurisdiction जहां किसी की jurisdiction नहीं होगी वहां civil court की फिर भी jurisdiction मौझूद हो this is a parent court बाकि सब इसके बच्चे हैं किसी की jurisdiction नहीं होगी तो इसकी होगी यह जो पहली लाइन है the court shall have jurisdiction to try all suits of a civil nature this gives it an ultimate jurisdiction ultimate jurisdiction बोर तो नहीं हो रहे हैं आप अच्छा मैंने कर लेक्चेर बोर होगी examples यह register आप लोग जरूर जरूर maintain करें इसी तरह से यह मैंने just examples लिखी है इस तरह से हजारों है CPC आप खुद पढ़ते जाएंगे वे रेक्ट तो CPC में आपको बहुत जारी list मिल जाएगी इसको again categorize भी किया जा सकता है express bar को again categorize भी किया जा सकता है bars provided in CPC जाएगे वारा को चाहे जाएगे harake civil code is the code of ultimate jurisdiction why it has been given jurisdiction to try all the suits of civil nature कोई भी दावा जो civil nature का होगा civil code सुन सकती है example मैं कहर था इसको अब दोबारा और भी classify कर सकते हैं वो बार्ज जो CPC के अंदर available है वो बार्ज जो CPC के बाहर किसी law में available है यहां पर नहीं लिखा जैसे कॉप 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 कर देता है तो आपको उसके पास रिजिस्ट्रार के पास जाना चाहिए तो आप लिस्ट में मैंचन कर सकते हैं सेकेंड उस फॉर्मिले में जो पांच का फॉर्मिला हमने पढ़ा था दे फस्ट वन औरिजिनल और अल्टिमेड जुरिस्टिक्शन दे सेकेंड उसमें है टेरिटोरियल जुरिस्टिक्शन अब यह जो सिवल कोर्ट का फॉर्मिला पढ़ा था हमने क्यों इसको पहले नंबर पे रखा क्योंके हर सिवल कोर्ट पर वो लागू है हर सिवल कोर्ट पर वो पूरे पंजाब को इस तरह से एक आप दाइरा बनाएं अपने तखायूल में उस पंजाब के किसी भी कोने में कोई भी सिवल कोर्ट बैठी हो उसने सैक्शन 9 को सबसे पहले देखना है फिर परसीड करना है आपने जब दावा लिखने है तो सबसे पहले इसी चीज़ को नोट करना है क्या सिवल कोर्ट सुन सकती है this is section 9 क्या civil court सुन सकती है क्या कोई express bar तो नहीं है क्या कोई implied bar तो नहीं है क्या कोई general यह special law तो नहीं आ गया हुआ इस subject पे कि आपने देखना है किसके case और अगर यह तीनों चीज़ ने आपको नहीं मिली तो आप क्या कर रहे हैं कि civil court को आप समझ नहीं है कि civil court has the jurisdiction किसके पास? civil court के पास अब कौन से इलाके की civil court हमारे पास districts हैं फिर उसके पाद तस्हीले हैं अब कौन से इलाके की civil court अक्सर आपके पास आएगा किसके पास यह मेरे पास यह territorial jurisdiction नहीं तो jurisdiction जब भी आप समझने के लिए मैं बता हूँ जब भी आपके जेन में जुरिस्टिक्शन की बात आए तो you must raise a question कौन सी जुरिस्टिक्शन नहीं है पहली नहीं है दूसरी नहीं है या तीसरी नहीं है क्योंकि इनके consequences different पहली जुरिस्टिक्शन नहीं है तो फिर तो बात खतम होगी ना कोड ट्राइ करेगी नहीं और अगर दूसरी जुरिस्टिक्शन नहीं है फॉर एक्जेंपल आपकी property situate करती है लहौर में और आपने दावा जागी कर दिया गुजरावाला में क्यों आपने का मैं ज़र आईजी रहता हूं मैं रोज वजीराबाद से आता हूं तो गुजरावाला मुझे नजदीख पड़ता है इस निड़ गुड वे आपकी बड़ी convenience हो गई बट लॉड दस नॉट रिकेगनाईज देस आपको लहूर में आकर दावा करना पड़ेगा क्यूं प्रॉपर्टी सिच्वेट्स एड लहूर दिस नॉट दी ओनली फॉर्मिला माइ ब्रदर्स दिस नॉट दी ओनली फॉर्मिला अब टेरिटोरियल जुस्रिक्शन पर जितने भी रूल्स हैं वह तो हमें स्ट्षिन सोलह से लेकर सेक्शन एकिस तक मिल जाते हैं से पीशी ने ही कैसे मैं आ रहूं उसी मैं उसी प्यार हूं इसी में वो एक्स्प्लेंट करेंगे इंशाल्ला अगर आपको किसी को औरिजिनल जुरिस्टिक्शन पे यह अल्टिमेट पे कोई क्वेस्टन आए तो वो मुझे ज़रूर बताएं पहले I would like to understand कि आपको समझ आगी उसकी done है second portion हम पढ़ रहे थे second time that is territorial jurisdiction ilaqai jurisdiction कौन सी court को सुनना चाहिए कौन सी court सुनेगी और अगर मैंने गलत जगा पे file कर दिया तो क्या होगा section 16 से लेकर 20 तक यह rules लिखे हैं कौन सी court सुनेगी सबसे पहला rule आप screen पर पढ़ रहे हैं suits to be instituted where the subject matter situations जहां पर वो share जिसकी बाबत आप दावा कर रहे हैं वो situation करती है पहला rule कहता है वहाँ पर सुनेगे दाने जी अब मैं इसको explain भी करूँगा second, third अभी भूल जाएं तीस, दूसरी category जो है इसी में कौन सी court सुनेगी suits for compensation for wrongs to persons or movable अगर compensation का suit है या किसी movable property को नुकसान को अचाने का दावा है तो कौन सी court सुनेगी ये दूसरी category है section 16, 17 और 18 ये जुड़े हुएं आपस में section 16, 19 और 20 ये हमें तीनो sections रूल बता रहे हैं कौन कौन सी अधालत सुनेगी and the third one, other suits अब जो suit 16 में नहीं है जो suit 19 में नहीं है वो 20 में आ जाएगा general clause देवी अब 16 क्या है categories देखे ये इसी तरह से ABCDE हमारे पास law में लिखी हुई है पहली, अभी मैं categories पढ़ने लगा हूँ suits की suits for recovery of immovable property अगर आपने immovable property को recover करना है उसका दावा आपने दाएर किया है कौन सा कौन सा सर immovable property दूसरा suit for partition of immovable property दूसरा कौन सा है partition of immovable property तीसरा suit for foreclosure, sale or redemption mortgage के रिलेटिट तीनो दावे हैं और चौथा suit for determination of any other right in the immovable property इस clause की exception आपकी expansion को देखें दाव ये क्या कह रहा है suit क्या determine करने के लिए कोई भी right कोई भी right किस चीज़ में इसी immovable property में जो move नहीं कर सकती उसमें आपका कोई भी right आप ये हजार हो सकते हैं लाखों भी शायद हो सकते हो ठीक है और थर्ड बन suit for compensation for wrongs to immovable property immovable property को wrong commit उसके साथ करने का जैसे कोई आपकी जो है वो फसल खराब कर दो ठीक है आपकी property पे जो है वो कोई noxious material गिरा दे ठीक है जी और उसको moveable property attachment में ये जो पांच clauses है इनकी बाबत एक rule है और वो rule colored लिखा हुआ है इन पांचो clauses में suit shall be instituted in the court within the local limits of whose jurisdiction the property is situated बात की समझ आई सर आपको end पे समझ आई इन पांचो categories के अंदर इन पांचो categories के अंदर सूट वहां पर फाइल किया जाएगा इन पांचो categories में जहां पर वो immovable property situated करती है exception है इसकी c clause c clause की बाबत conditional rule भी available है के जहां पर cause of actionable आई यू वहां भी कर सके तो पहली हमारे पास जो category आई territorial jurisdiction के हवाले से के सूट वहां पर फाइल करेंगे जहां पर immovable property situation करती है ठीक है जी अब मैं आप से मिसाल के बाद पूछ करूं मेरा civil property में हिस्सा है और वो property शेख कुरा में लाए करती है और मैं रहता हूं लहौर में तो मैं एक सूट कहां पर फाइल करूंगा क्यों विकास देरिजर रिम्मूवेबल property वाल्व और वो property कहां पर है अच्छा से को जरा पीए तरह मैं गरतों मैं करतों अब ही मैं आपको बताता हूं अब ही वहां पर लेकर चलता हूं आपको section 17 जरा पढ़िएगा इसकी category पढ़िएगा 17 की मैं उनके सवाल का specific जवाब दे दूँए suits for immovable property situates within the jurisdiction of different courts अब आधी property एक ही property थी मैं मालक हूं दस कनाल का और वह आधी जो है वह गुज्रावला की तसहील कामों की में fall करती है और आधी जो है वह गुज्रावला में fall करती है कहां पर suit file करूंगा दोनों में से किसी एक जगा पर मुझे law कहता है जाकर file करो and this is a competent suit आपको यह नहीं कहा जा सकता है नहीं आप इदर से उधर जाएं football तो नहीं बनाना नाम लें आपको कह दिया दोनों में से किसी एक जगा आप suit file कर लें किसी एक जगा आप suit file कर सकते हैं इसी तरह यह जो अठारा है मैंने इसलिए का था ने यह 16 के साथ मिला हुआ है वही movable property के साथ है अठारा में कहता है अगर jurisdiction आपकी uncertain है पता ही नहीं है कि यह किसकी jurisdiction में fall कर रहा है वो इंडिया की movie आई थी बदला पर आपने जब देखी हो किसी नहीं पता ही नहीं चलता वो गाहों किसकी territorial jurisdiction में तो अगर फर्ज करें कोई इस तरह की property हो जिसका पता ही नहीं चलता आप तो देखें geographic service हो चुके हैं आप तो मेरा नहीं ख्याल कि कोई इस तरह की property होगी जिसकी jurisdiction certain ही नहीं नहीं लेकिन 1908 में यह possibility है और कल भी हो सकती है और जिस property की jurisdiction certain ना होके यह किसकी jurisdiction में आता है तो जहां जहां कोई portion आ रहा होगा उन में से किसी भी court में वो कहते हैं जाकि आप दावादाएटर कोई question रह गया जीप सब्सक्राइब कोई काउफ आफ अफ एक्शन बताएं कैसी कठी होगी बताएं एक प्रापटी साहीवाल में और एक गुजरावाला बिल्कुल ठीक है तो ये लेदा लेदा कॉज आफ एक्शन है वहां पर इंतकाल लेदा आपको डिप्राइव किया गया है और यहां पर लेदा डिप्राइव किया गया है बात समझे नहीं है लेदा लेदा ये कॉज आफ एक्शन ही लेदा है ये कॉज आफ एक्शन अब मेरी फर्ज करें किसी शक्स की साथ जिलों में प्रॉपर्टी हो, तो कि ये उसको इखियार नी दिया जा सकता, एक जगा पर सारे सूख फायल कर, बिकाज, अब फर्ज करें, रिजिस्ट्री हो गई एक जगा पर, तो आपने उस रिजिस्ट्री को चैलेंज करना है, जणाब ये द काम मुकी में ने लिखा गया, तो कॉज अफचिन काम मुकी में बना, और अगर वही गलती, आप जिस जगह की साहिवाल की कह़रे हैं, वहां भी ने लिखा गया, तो लदालादा जुर्स्टिक्श्टिक्शन होगी, आपको दो दावे दाएर करें, मर्ज तो हाई कोड़ की पार है वो कर सकती है अधर्वाइज यह अलएदा लएदा सुने जाएंगे ठीक है जी डन है यहां तक यह पहली कैटेगरी बिल्कुल ऐसे है जी बिल्कुल सेक्शन सोला हमें यह सत्रा कह रहा है कि आप दोनों में से चूज कर लेंगे यह कुछ खास मख्सूस अलाकों की यह मसाइल हैं यह हर जगा पर नहीं है कोई परसंटेज नहीं है अगर आपका एक मरला भी किसी जुरिस्टिक्शन में है तो आप एक मरले वाली जगा पर भी जा सकते हैं और किसी दूसरी जगा पर उसी प्रॉपर्टी का 20 मरले का हिसा है तो लौ यह कहता है कि आप दोनों में से चूज कर सकते हैं कोई परसंटेज किसी भी किसम की वो डिफाइन नहीं करता लौग अब थोड़ा सा आगे चलते हैं जी प्लीज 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 किस चीज का डेक्लरेशन करना है किस चीज का किस चीज का आपका कोई सुन लें बाद के, मैं आपके सवाल का जवाब दे रहा हूँ, जो question कर रहा हूँ, this is an answer to your question, किस चीज का declaration मांगते हैं आप जाके court से, आप ये कहते हैं कि मैं मालक हूँ, इस property का ये declaration मांगते हैं, कभी भी court आपको नहीं देगी, हो ही नहीं सकता, आप कहते हैं, ये मेरा फादर है, फोट हो गया है, ये उसके साथ बचे हैं, उनमें से एक मैं हूँ, ये डिकलेर कर दे, this is declaration, ये हो सकती ये लहौर में, कीक है जी, बात में ही समझ गये हैं, अगर आप property को involve करेंगे, तो फिर आपको पिशावर जाना पड़ेगा, प्लेंट में लिख देना कोई बात नहीं है, वो इग्नोर भी करते हैं, आप सारे लिखते होंगे, ठीक है, इग्नोर भी हो जाता है, कभी भी उस पे एड़्यूडिकेशन नहीं होगी, ये बात याद रखिएगा, ठीक है, ये जी, करा सकते हैं, अभी हम उस पे आने लगे हैं, थोड़ा सा टाइम दे तो उस पे आ जाएंगे, इप टेरिटोरियल जूर्सिक्शन की बाप बता, आपकी बात क्लियर हुई है, आपका कॉंसेट थोड़ा सा, कि जो पहला फॉर्मूला है हमारे पास, तीन ही तो जंगें है, जार जमीन और जार की, तो जमीन की तो उस करती है, अब आजी आगे, सेक्शन 19, अगर आप कंपंसेशन क्लेम कर रहे हैं, कंपंसेशन, कोई आपका सिवल रॉंग आपके साथ कमिट हो गया, आपकी गाड़ी किसी ने तोड़ दी, किसी और चीज़ को नुकसान पहुंचा दिया, आपके साथ फ्रॉड कर गया कोई ब आपको किसी बंदे ने का, मैं आपको कल फलानी चीज़ ला दूँगा, तो आप मुझे आज इतने पैसे दे दें, आपने उसको इतने पैसे दे दिये, अब कल वो गाइब हो गया है, फ्रॉड हो गया ना आपके साथ, चार सो बीसी हो गई, आप पैसे रिकवर करने हैं, ल इसमें भी दोड़ आप्शन दे रहा हूँ, जहां पर कॉज अफ एक्शन सॉरी, जहां पर डिफैंडेंट रिजाइड करता है, ता कि एग्जेकुशन सुटली हो सके, आप वहाँ पर भी कर सकते हैं, और दूसरी बात कहां पर कर सकते हैं, जहां पर कॉज अफ़ एक्शन वा ये option किसको दे दिया? टो defendant इस पे इतराज नहीं कर सकता, अगर फुर्ज करें मैं आप्ट करता हूं, जहां defendant रहता है, वहाँ पे, तो यह भी मेरी मर्जी है, और अगर मैं आप्ट करता हूं, जहां cause of action और नुक्सान पहुए, तो यह भी मेरी मर्जी है. For example, मैं लहोर से से आलपोर जा रहा था यां फर्ज करें फैसलबाद जा रहा था तो रस्ते में किसी पॉइंट पर किसी बंदे मेरी गाड़ी को नोकसान पहुंचा लिया तो I want to claim recovery किस जिगा पर करूगा मुझे address का पता है वो बंदा रहने वाला फैसलबाद किया तो मैं फैसलबाद कर सकता हूँ यह मेरा option और अगर मुझे नहीं पता कि कहा का रहने वाला है तो कहां पर कर सकता हूँ जहां पर cause of action rise हुआ वो जिसके भी jurisdiction territorial होगी यह आप बताएंगे मैंने आपको कहा civil court can entertain every dispute of civil nature तो आप बताएंगे is it not civil nature dispute पैसे देने है मैंने मेरे से पैसे ले गया फ्रॉड करके तो मैंने पैसे वापस लेने है what is criminal proceedings एक by the way question है question interesting है इसलिए मैं इसको जवाब दो फर्ज कर ले कि मैं लहौर से मैं किसी जगा से यहां लहौर पहुंचा हूँ और मेरी गाड़ी बाएर कहीं पर खड़ी है आप लोगों की भी गाड़ी है बाएर कहीं पार्कूरी तो एक हजूम protesters काता है और वो आपकी गाड़ी को जो है वो तोड़ देता है ऐसे ही है वो सकता है ने असा होता है पाकस्तान में एकसर हम सुन लेते हैं तो यह क्रिमिनल एक्ट है के सिवल एक्ट है क्रिमिनल एक्ट है मैंने F.I.R. भी दर्जिकरा दी F.I.R. के बाद ट्राइल भी हो गया और उनको तीन-तीन-चार-चार साल सजा भी होगी सबको CCTV फुटेज भी निकाल ली थी पता भी चल गया Mr. A. भी था, Mr. B. भी था, Mr. C. भी था, Mr. D. भी था इन सारों ने मिल कर एक गाडी तोड दी थी उसको सबग मिल गया अच्छा फिर मेरी गाड़ी where is justice मेरी गाड़ी I always have this right to recover my vehicle from that very persons यह मेरा right है किसने exclude किया इसको आपने taught नहीं पड़ा जबने wrong to person, wrong to property और यह सारा civil law taught ही तो है और क्या है रांग to property कमिट किया उसने तो मैंने उसको recover करना है बात समझ आ रहे हैं American एक footballer था बड़ा मशूर वो अभी मुझे उसका नाम आ जाता है जहन में अमेरिका की history में बड़ा हम केस है उसमें क्या हुआ सुरी ओजे सिंप्सम बेरी ग्रोड सर्थेंक्यू एक मिस्टर ओजे सिंप्सम थे he was a negro बड़ा popular footballer था बड़ा popular उसमें murder कर दिया अपनी एक्स वाइफ को और उसके boyfriend अब उसका murder करने के बाद मर्डर कमिट होने के बाद उसकी अरेस्ट का वाकिया बड़ा शांदार है वो रोड़ पर भाग रहा था और वो लाइव चल रहा आप अभी यूट्यूब बगर देख सकते हैं लाइव उसको arrest करती है पुलीस पुलीस तो उसको arrest कर लिया अरेस्ट करने के बाद जूरी बैठ गई मुकदमे का फैसला हो गया और उस मुकदमे में वो ये बड़ी हो गया ठीक है था पॉपुलर फैसला और American history है देखे law evolve करना हमने सोचना है पहले पूरी मिसाल अगर ये अगर ये मिसा पर ये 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 बड़ी वजा हो सकते हैं आप ये पहली दफ़ा किसी से सुना था तो मेरा response यही था किसी बाते कर रहे हैं पानी पीलें थोड़ा सा ओजे सिंसंस आपको बड़ी कर दिया जूरी ने जूरी ने का benefit of doubt है हम ने इसको और मिस्टर ओजे सिंसं को डैमेज इस पढ़ गए उसी cause of action तसवर कर रहे हैं आप इसको अब आप खोले जाके इंटरनेट और देखें क्या ये बात सच्छा है के नहीं आपको judgments भी पूरी की पूरी मिल जाएंगे क्यों जूरी ने किस पात पर उनको उसको एक्विट किया benefit of doubt वहाँ पे जब trial चल रहा था तो पुलीस ने gloves पेश किये ये एक वज़ा थी ये वाले और जो lawyer थे उसके accused के he said कि इसको gloves पेनाए अब वो gloves पेनाए गए वो छोटे थे उसके हाथ पे पूरे ही नहीं आए तो पुलीस का claim ये था कि ये gloves पेन के इस ने क्या किया है murder commit किया और इस पर blood के samples बगएरा थे बास समझ रहे है मेरी तो benefit of doubt rise हुआ कि जब gloves ही नहीं इसको पूरे आ रहे तो blood कौन सा और उनकी tagline क्या थी मुकदमे की end पे arguments में when it does not fit gloves fit नहीं हो रहे ना ये lawyer है जो explain करेगा court court आदा काम करती है मैं आपको ये बात बड़ी जुमेदारी से कह सकता हूँ आदा काम करती है आदा आप नहीं करना है आप आदा छोड़ देंगे तो पूरे justice की तुफीक आप बिलकुल उमीद ना रखें कि ये हो जाएगी सारे का सारा इंसाव he says when it does not fit you must acquit this was the tagline ये बाइद आवे बात हो लिए ठीक है एकुटल कर दिया criminal justice system यही कहता है कि whenever there is a benefit of reasonable doubt word reasonable को भी तरह और से कभी lecture हुआ तो फिर बताएंगे what is reasonable whenever there is a reasonable doubt you must go for acquittal of the case conviction नहीं हो सकती civil में क्या principle है sir civil में claim पहले देख लें causing किसी को slap करना isn't it a thought slender slender पढ़े आप में से किसी नहीं है what was slender what was a salt मैं यहां से उठाँ और आपको threat करने के लिए एक gesture दूँ कि I'll be hitting you this is a salt and what is slender मैं आपको touch करूं आग से तो यह slender जो है isn't it a thought isn't it a civil wrong isn't it infringement of my civil right is it not so कौन कौन कहता है इसा नहीं है कौन कौन इससे agree नहीं करता कि यह मेरे राइट infringement है मेरे पर्सनल राइट स्टेट अपनी जिए पर काइम है आप ने मुझे थपड मार दिया तो स्टेट कहें कि क्यों मारा हमारा लौ था कि आप इसको नहीं मारेंगे मेरा क्या बनेगा मेरा भी तो राइट वाइलेट हुआ है उसका क्या करेंगे आप नहीं वाइलेट हुआ कौन कौन कहता है नहीं वाइलेट हुआ है कौन कौन कहता है नहीं वाइलेट हुआ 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 ह इसके लिए डैमेजिस क्लेम करने का राइट रखता हूं और मैं थपड़ की बात कर रहा हूं उसने तो उसका बेटा मार दिया और क्या उस पे शिवल क्लेम नहीं है यह बात सच है अगर आप सुबह उठके किसी 302 के मुकदमे के फैसले के बाद किसी पर डैमेजिस का सूट फाइल कर देंगे तो लोग आप्वियूसली एड दी बिगिनिग ओफ दे वैरी सूट थोड़ा सा हसे गे फुड़ा मुस्क रहेंगे कि यार चलो बच्चा है कोई बात नहीं हो गया भी इसको वकालत का पता नहीं है बड़ माई यंग फैलोज गो फॉर देस डू गो फॉर देस देर एंपल ऑपर्चुनिटीज इस इस वाइलेशन ऑफ सिवल राइट और सिवल कोट इस देर साथ यह आगे डिबेटेबल बात है इन सम सरकम्स्टांसेज आपका जो है वो सिवल और क्रिमिनल दोनों ही कठे चाल सकते हैं मैं फिर आपको मिसाल दो फ्रांस में आप क्रिमिनल सूट के साथ ही सिवल क्लेम फाइल कर सकते हैं उसी कोट में फ्रांस के जुरिस्टिक्शन में आप सिवल क्रिमिनल कोट के साथ ही अपना सिवल क्लेम फाइल कर सकते हैं और वही कोट क्रिमिनल को क्रिमिनल के बेसिक प्रिंसिपल्स पर डिसाइड कर देगी और वही कोट सिवल लिटिगेशन को सिवल के बेसिक प्रिंसिपल्स पर डिस चल सकती है जी सब्सक्राइब यह मैं अभी बता रहूं ना आपको यह मैं आपको अमेरिकन हिस्ट्री का सबसे बड़ा मुकदमे की एक्जेम्पल दे रहा हूं और मैं सवाल मेरा मैं आपको सब आप पर यह सवाल छोड़ कर चला जाता हूं कि कोई प्रोहिबिशन बता दे हम उससे इंफ्लेंस भी हैं फैडरल सिस्टम ले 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 इस इंफ्लेंस भी हम वाइन और दिस पर्टिक्लर प्रिंसिपल एक मिसाल है चुकि यह थोड़ा सब बाइदा भी क्वेस्टिन आ गया को मैंने इसको रिस्पॉंड किया पबंदी नहीं है नहीं है पबंदी नहीं सब्सक्राइब नहीं है अगर मैं इस पर बात करना शुरू कर दू तो फिर आइधिंग हम डाइवर्ट हो जेंगे इसको रिचेक कर लीजेग लास पर वापस आते हैं जुरिस्टिक्शन के टॉपिक पे थे हम तो पहला हमारा जुरिस्टिक्शन का जो था फॉर्मूले के तहत देट वाज इल्टिमेट जुरिस्टिक्शन civil court has the ultimate jurisdiction second was territorial अब civil court तो सुने गी ये बात तो हमने तै कर लिया there is no express bar, there is no implied bar there is no journal or special law तो ये वाला मुकदमा civil court सुने गी अब कौन सी civil court कौन से इलाके की civil court सुने गी ये हमें बता रहा section 16, 19 और 21 अब section 20 क्या कहता है कहता है एक तो हमने दावा अब डबल जिए पार्टी में नहीं आता हो नहीं आता हो फिर बात उबस स्टार्ट होगी का डूनल वांट टो डैवर्ट क्योंकि ये लेक्चर थोड़ा लंब है मुझे ये पता है वाट इस डबल जिए पार्टी एक बंदे को किसी एक उफेंस में सजा देना या ट्राइल करना डिस इस डबल जिए पार्टी कब कर रहे हैं हम उसको सजा कब दे रहे हैं प्री पॉंडरेंस हम सिवल में सिवल सजा है सिवल सजा है कि जिस सेक्षिन की आप बात करें डबल जिए पार्टी 403C RPC वहाँ पे लिखा हुआ है कि सीपीसी की प्रसीडिंग्स नहीं चलेंगे तो नहीं लिखा हुआ हुआ तो कैसे हम इंफर करेंगे कि हाँ ये भी जबल जिए पार्टी नहें आ रहा है मैं यही कह रहा हूं कि American jurisprudence में nonsense मुझूद है हमारे system में common sense मुझूद है मैं यही आपको पताना चाहिए और there are some nonsenses which are to be introduced to our system कुछ इस तरह की nonsense is मुझूद है for example the concept of cost concept of cost जो है sir please sir please please concept of cost जो है वो alien है हमारे system में cost कभी cost अगर high code में से मिल जाए किसी को एक लाख दो लाख तो वो खबर बन जाती है क्यों आप western jurisprudence में देखें कोई मुकदमा तब तक completely dispose of नहीं हो सकता जब तक cost determine नहीं की जाती किस बंदेगा कसूर था किस ने किसको कितना खेंचा और इस्लामबाद की आप legislation अगर पढ़ने cpc में amendment तो वह कहते हैं at the end of the suit both the parties will submit their costs दोनों पार्टी मुकदमे के एक्ताम पे सर अपनी cost submit करेंगी और cost submit करने के बाद final argument सुने जाएंगे और फिर court फैसला करेंगी और साथ में cost का फैसला भी करेंगी किसने किसको कितनी cost देनी हैं बास समझ रहे हैं तो ये evolution है law की civil court की remedy मैंने आपको एक सवाल किया आप इस पर गवर कीजिएगा वो जो बंदा बाहर जिसकी गाड़ी तोड़ दी थी ना उसके लिए आप 10 साल किसी को सदा दे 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 बीस साल सदा दे दे आप रियास्त उसको उमर कहत दे दे उसको justice नहीं मिला याद रखिएगा मेरी बात जस्टिस का एक mechanism section 544 CRPC में भी मौदूब वो कहता है जब court को लगे कि इसका नुकसान हुआ है तो compensation का जरूर दें that is shall और जरूर compensation दें किस लिए ताकि ये civil litigation वाइड हो सके तो गोरे ने तो जब ये law इसको constitute किया तो हमें बिलकुल भी मना नहीं किया कि आप civil litigation जो है वो मना करें बंद करें ना करें लौ कलियर है अगर express बार नहीं है implied bar नहीं है जर्नल या special law मौजूद नहीं है तो आप जा सकते हैं civil court में और अब आप पर लाजम है अब लाजम है कि अब आप OJ Simpson वाला केस उसकी दोनों judgment जरूर पढ़ें नेट पे वेलेबल हैं जी सवाल था my lord fine is a punishment like imprisonment that is not compensation and fine once again goes to the state not to the other party हाँ एक सुरत है और कंपंसेशन ग्रांट करना शुरू कर दें आप कंपंसेशन मांगना शुरू कर दें 489F एक बंदे ने जैली चेक दे दिया आपने बड़ी दौड धूप की और बड़ी मुश्किल के बाद परचा करवा लिया फिर उन्होंने फौरी तोर पर उसको चलान किया और जेल भेज दिया अब उसका ट्राइल हो गया उसको दो साल की सजा हो गई आपके पैसे सर पैसे या आपके पीछे वेले दोस्त कह रहे हैं 489F की मिसाल दे रहा हूं उसको तीन साल की सजा भी दे दी कोट ने उसने चेक डिसानर हो गया था पांच लाग दस लाग बीस लाग का चेक ता डिसानर भी हो गया सर उसका ट्राइल चला सजा भी हो गई और सजा होने के ऒगाबुम के बाड狂 कि आप भागते हैं और आप 37 रूली 2 कर लें और तब आप 37 रूल टू करते हैं और तब नहीं आप कहते कि यह तो कॉमन सेंस नहीं हैं तब तो डबल जियो पारटी का सवाल भी नहीं उठा तभी नहीं उठा रहा तभी किसीने 322 तो के दावे के बा मैं कह रहा हूं कि this also is the similar example तो डबल जीओ पार्टी का सवाल मेरे भाईयों नहीं उठेगा इससे आगे अब यंग लॉट है आपने इसको एक्सप्लोर करना है तो I might be wrong in something कुछ legal हो सकता है कि मेरे पास expertise नहों आपने इसको एक्सप्लोर कर रहा है और I am very much hopeful कि आप इंशाला यह जो system स्टार्ट हो गया आप इंशाला आप करेंगे कंपंसेशन में तो शैल का वर्ड मेंडेटरी है आपको तो उस जज्जमेंट के खिलाफ रवीजन भी करनी चाहिए जिसमें केस साबत हो जाए और कोट उसमें कंपंसेशन ना दे नहीं बास समझ रहे हैं आपको तो रवीजन भी करनी चाहिए that is a mandatory clause और को भी खुले दिल के साथ सुनना चाहिए second यह भी मैं आपको बता है judgment incomplete judgment है अगर आप complainant को अब इससे ज्यादा मेरे से तनकीद ना करना है system पर आगे चाहिए when the defendant section 20 वापस आये jurisdiction पर फिर मुझे उदर से रिपीट करना पड़ेगा section section 9 ultimate jurisdiction उसके territorial territorial में पहला जो section था कौन सी court पहला formula जहां immovable property situation करती है वो वाली court दूसरा formula अगर wrong है to person या property और वो इसकी wrong को मैंने redress करवाना है compensation के जुम्रे में तो कौन सी court जहां cause of action rise हुआ था या जहां defendant reside करता है और तीसरा formula जो है वो लिखा है section 20 गेंदर इसको पढ़ लेते हैं इसकी heading start इस तरह सोती है other suits to be instituted where defendant resides or cause of action arises तमाम भी गर्दावे तमाम भी गर्दावे किसी भी किसम का हो उसमें declaration आ सकता है तमाम भी गर्दावे जो immovable property related नहीं है बास समझ रहे हैं जो immovable property related नहीं है और जो जो compensation to for wrong to person या movable property नहीं है कहीं भी किये जा सकते हैं कहां पर दो जगा उसकी भी पहली पहली जगा वो आपको दी गई है जहां defendant reside करता है और दूसरी cause of action की जगा अब इसमें बड़ा सान सा formula जहां cause of action rise तो वहां पे कर लें क्यों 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 क्योंकि अगर एक defendant है तो जहां defendant decide करता है वहां पे हम कर लेंगे और अगर defendant 10 हैं और वो 10 मुखलफ इसला میں रहते हैं तो क्या करेंगे यह option असान है ना इसलिए हम फौरी तोर पे भागते हैं कि जहां पर cause of action rise हुआ है वहाँ पर कर ले ठीक है दूसरा formula भी है A और B में उसी को redress किया गया है एक defendant है तो जहां वो रहता है वो कर ले और अगर एक से ज्यादा defendants है तीन, चार, पाँच तो court की permission के साथ court की किसी एक जगा पर जहां पर कोई ही एक defendant रहता हो या sub defendant की मरजी के साथ बात समझागी समझागी सर्थ आगे चलें तीनो formula territorial jurisdiction के यह हमारे सामने section 21 बड़ा important है territorial jurisdiction के वाले से objection जो है territorial jurisdiction का I'm sorry मैंने यहां लिखा नहीं है देखी slide मैंने इसमें नहीं है मैं आपको वैस एक्स्प्रेंड कर लोगा section 6 जो है वो sorry 21 that says कि अगर आपका कोई territorial jurisdiction का objection है तो हम उसको appellate और regional stage पर नहीं सुनेंगे अगर कब नहीं सुनेंगे अगर आपने first available opportunity पे first available opportunity पे objection raise नहीं किया था ठीक है और first available opportunity के बाद आपने issues frame होने तक नहीं किया तो बिलकुल नहीं सुनेंगे आप अगर फर्ज करें एक property थी जिसको जिसके बाबत हम समझते हैं कि ये गलत जगा पे territorial jurisdiction में suit file हो गया और मैं उस पे objection नहीं करता ठीक है और issues frame हो जाते हैं तो मेरा right जो है to raise an objection that extinguishes डन है जी तो दोनों jurisdictions आपने समझ आ गई आपको के court के पास जब भी jurisdiction का सवाल उठेगा word jurisdiction आएगा तो the first question जो आपके जेन में उठना चाहिए that is ultimate या original jurisdiction under article under section 9 of the CPC और जो दूसरा सवाल आपके जेन में उठना चाहिए जो दूसरी चीज़ आप रड्रेस करेंगे that is कौन सी court कौन सी अलाका ये दालत यही वज़ा है my brothers यही वज़ा है कि जब आप plane start करते हैं तो you write down in the court of in the London court of senior civil judge senior civil judge लाहौर क्योंकि आपने determine कर लिया कि यह civil court में चलना है और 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 लहौर में दोनों बाते clear हैं अब प्लेंट आगे बढ़ाएंगे हम अपने थर्ड जुरिस्टिक्शन सर पिक्यूनरी पिक्यूनरी जुरिस्टिक्शन आप सिवल कोर्स तो पिक्यूनरी जुरिस्टिक्शन के बाबत section 6 में रूल लिखा हुए section 6 of the CPC it says कि कोई भी कोई भी inference draw ने की जा सकती पिक्यूनरी जुरिस्टिक्शन के वाले से जिस court के पास जो पिक्यूनरी जुरिस्टिक्शन है वो उसी पिक्यूनरी जुरिस्टिक्शन के मताबक अपना मुकदमा सुनेगी बाकी नहीं सुनेगी ठीक है सर अब पिक्यूनिरी जुरिस्टिक्शन है क्या किस के पास कितनी पिक्यूनिरी जुरिस्टिक्शन है तो यहां पर हमें सौाल था गूई सेक्शन देखें Seven of the Punjab Civil Courts Ordinance 1962 यह हमें बताता है सबसे पहले यह कहता है जो डिस्टिक जजज है ना डिस्टिक जजज उसकी जो ओरिजिनल जुरिस्टिक्शन होगी पिक्यूनिरी लिमिट वो unlimited old किसकी? district judge यानि किसी भी मालियत का दावा हो तो originally उसको try करना हो तो कौन करेगा? इसलिए आपने कभी 37-2 के दावे में negotiable instrument जिसमें involved हो वो 20 करोड 5 हरब 10 हरब का भी हो तो आपने कभी सोचा नहीं कि additional session जाज केड़े को जाना क्यूंके उनके पास ultimate jurisdiction है ठीक है जी? ठीक है? अब आगे आज़े civil court की अब civil court की बापत इसी का section 9 कहता है कि ये जो civil court की pecuniary jurisdiction है ना इसको high court determine करेगी किसी भी civil judge को किसी क्लास में enter करने के बाद तो जब हम selection हुई तो we were civil judges class 3 तो उस वक्त में 2015 में हमारी जो मैं मैं दोरा रहूँ मैं नहीं आगे नहीं जाओँ मैं दोरा हूँगा मैं आगे नहीं जाओँ थोड़ा सा समझा लेंगा हम जिब selection हुई तो हमारी pecuniary jurisdiction जो थी वह एक लाग उरपय थी ठीक है थी और जो civil judge class 2 थे दास लाग की या पांच थी शाय और civil judge की unlimited फिर रिवाइज हो गया 2016 में civil judge की high court के notification के मताबिक civil judge first class की pecuniary jurisdiction कितनी है unlimited class 2 की 5 million या 50 लाग और class 1 की कोई भी ऐसा subject matter कोई भी ऐसा subject matter कोई भी ऐसी वज़ा कोई भी ऐसी चीज जिसकी बुनियाद पर आप अदालत में गए हैं उसकी value अगर 10 लाग है तो civil judge कौन सुनेगा class 3 अगर 50 लाग है कौन सुनेगा class 2 और अगर इस से ज्यादा है तो कौन सुनेगा class 3 अब यहाँ पर सवाल यह है कि original jurisdictions तो हमारे पास दो आ गई unlimited district judge के पास भी unlimited और civil judge first class के पास भी unlimited तो इन दोनों में से हमने दावा किसके पास दायर करना है और अगर पचास लाग का क्लेम है तो civil judge first class भी सुन सकता है second भी सुन सकता है किसको सुनना चाहिए और अगर पांच लाग की क्लेम का दावा है तो उसको कौन सुन सकता है वान भी सुन सकता है तो भी सुन सकता है लेकिन किसको सुनना चाहिए पंदरा की स्पिरिट के मताबिक class 3 को अब यह हो गई तीन jurisdictions हमारी कोई सवाल है कोई और सवाल किसी का हो jurisdictions अब रटा क्या हमने लगाना है जब भी jurisdiction का सवाल आपके जहन में आये word तो उसको तीन हिस्सों में पहले डिवाइड कर दे सबसे पहला सबसे हिस्सा that is ultimate section 9 दूसरी jurisdiction territorial और तीसरी jurisdiction pecuniary ठीक है जी कोई सवाल कोई सवाल नहीं क्या समझूँ आपको समझ आगी है यह समझू बिलकुल नहीं थैंक्यू आप जी subject matter यह चौथी मैंने आपको लिखके बिताई थी यह basically exception है हमने का civil court के पास हर एक civil nature का दावा सुनने का एक्तियारा सल है civil court के पास किसके पास civil और फिर हमने कहा के territorial jurisdiction जो है वो कौन सुनेगी फिर हमने कहा pecuniary jurisdiction जो है है वो काउन सुनेगी फिर हमने कहा section 15 lowest competent court तो फिर मैं आपको एक मिसाल देने लेगो 37.2 का दावा session judge के पास क्यों चला जाता है उसमें भी unlimited jurisdiction है उसके पास क्यों चला जाता है district court के पास क्यों चला जाता है section 37.2 ने क्या किया उसने एक खास subject matter को एक खास subject matter को वहां से उठाया और कह दिया कि इसका मुकदमा यही बंदा सुनेगी district judge district judge यह किसी और की बाबत भी कह सकते है ठीक है तो जब भी इस तरह की बाबत वह भी civil court है मैंने इसलिए आपको कहा कि वह भी civil court है यह भी civil court है तो सुनना किसने है यह subject matter है अब इसकी जितनी मर्दी exceptions create की जा सकती है सुबह यह भी का जा सकता है high court notification कर दे legislation amend कर दी जाए कि जिनाब specific performance का suit जो है न वो additional session जाए सुनेगा हो सकता है न हो सकता है न वो कह दे जिनाब यह जो है न possession वाले दावे यह तो सारे के सारे उठाएं हो सकते हैं न हो सकते हैं अगर amendment कर ली जाए rules amendment कर लिये जाए और suits की categorization कर ली जाए तो यह हो सकता है और मेरा ख्याल है कि अगर reforms करने हैं तो यह होना चाहिए अब आगे आजिए personal jurisdiction what is personal jurisdiction what is personal jurisdiction anyone can तुका लगा सेगे जी जी इसी तरह जैसे मैंने subject matter का यहां कुछ personality इसको exclude कर दिया जाता जैसे section 24 मैंने लिखे आपके सामने section 24 जड़ा देखें उसी civil court ordinance का वो कहते हैं section 24 मैं आपको crux बता रहो section 24 कहता है अगर अगर दावा फाइल किया जाएगा किस के खिलाफ रियास्त के खिलाफ प्रोविंस के खिलाफ या public officer के खिलाफ official capacity में काम कर रहा हो कौन सुनेगा civil judge first class कहां पर headquarter पर तो territorial jurisdiction को वाइलेट कर दी है ना cause of action तसील किसी में पैदा होई थी बात को समझ रहे है मेरी cause of action किसी तसील में पैदा होई थी ऐसे ही है ना या वहां में गॉर्मेंड को party बनाना है फर्ज़ करें गॉर्मेंड नहीं में नुकसान कर दिया मैंने फसल लगायी है सलाबन नहीं आ रहा था बन तोड़़दिय मेरा नुकसान वैसे लिकिन पे exception क्रियेट कर दे किसी नी Democrat अब इस प्रूंड कि हो यह समझ रहे हैं तो basic formula जो है jurisdiction जो basic divide है इस जनरeln jurisdiction under section 9 territorial jurisdiction एंड pecc var और इसी सीक्वंस के साथ वान सेकिंड एंड थर्ड की के जी कोई सवाल हो किसका जी जी सिवल नहीं खा चला था जी तो हाई कोट के पस अब सी एर पीसी पढ़े ना किसी भी क्रिमिलग केस करें किसी भी क्रिमियल केस को ट्राइल कर सकती है तो यह में और अब इसी तरह सिंद में जो है कुछ सिंद में मैं यही कह रहा हूं अगर सब्जेक्ट मैंटर में कोई एक्सेप्शन एड़ कर दी जाए पहला क्वेस्टन एहमद कई उमसाम ने जो किया था वो यह था कि सिंद में जो हाई भी मात बताएं मैं अगला सवाल करने से पहले एक अब को बात बोच पूछ गया है रिजेक्शिन ओफ प्लेंट और रिटर्न ओब अवंप्लेंट में क्या तीक है वाट इसरी एंद्ट बहुरता है कोज अफ ने लिगाई यह यह था दर्ष तेक्ट तो यह बार्ड का वर्टम निकाप कहां भी पढ़ा भी section section क्या है वो अगर कोई ऐसा क्लेम अदालत के सामने आ जाए सब्सक्राइब कोई ऐसा क्लेम आपके सामने आ जाए कोट के सामने जो बार हो तो उसके consequence क्या होंगे rejection साथ 11 रिजेक्शन हो जाएगी ना यहीं मैं कहरो अब वो बार जो है एक्सप्रेस भी हो सकती है इंप्लाइड भी हो सकती है और अब जैनरल और special law भी हो सकता है बात समझ आगी अब रिटर्न कब होगी प्लेट हां जी रिटर्न होगी उसका तो section 7 में लिखेना code face नहीं लगाई reject होगी कौन सी मैंने प्लेट फाइल कर दी स्याल कोड में होनी थी तसील पस्रूर में तो क्या reject होनी चाहिए रिटर्न क्यों होनी चाहिए क्योंकि उसमें लिखा है कि अगर ऐसी जगा पर फाइल कर दी जाए जिए जहां पर उसको रेफर किया जाएगा रिटर्न करके इंडोर्स करके उसको बताया जाएगी का आफ फलानी जगा जाकर रिजेक्ट नहीं होगी वहां पर बात समझ मैं बताता हूं अगर फर्स करें फर्स करें सिवल जैज क्लास वान के पास होनी थी और थ्री के पास हो गए तो अब यह तीसरा फार्मूला हम लगा सकते हैं रैफरेंस कर दें ताकि जो कंपीडेंट कोड़ा उसके पास पहुंच जाए तो रिटर्न भी बेसिकली इस इस र सिवल कोड की ही बंगती है लेकिन घलत जगा पर फाइल कर दिया तो वहां पर क्या करेंगे रिटर्न करें प्लेंट को रिटर्न होना है रिजेक्ट नहीं होना और और आप हजारों आर्डर देखेंगे जिसमें रिजेक्ट हो रही हैं तो दू गोफर चैनल तो आप रिवी प्रिश एक्जेंपल तो बहुत सारी दी थी यह देखें स्लाइड्स में जर्नल लॉज जो है फैमिली लॉज जर्नल लॉज यह स्पेशल लॉज नहीं है अब यह क्लासिफिकेशन जिस तरह आप चाह रहे हैं ना के दो जमादो चार हो यह है यह नहीं क्रिमिनल लॉज जो है सीब पीपीसी यह जर्नल लॉज है और उसमें से किसी एक चीज़ को उठाया और ए कर रहे हैं सिवल और फैमिली को तो सिवल के मुकाबले में फैमिली लौ स्पेशल लौई है ठीक है जी क्लियर है अब आगे चलें थोड़ा सा अब आजें जी कौन-कौन से सूर्स हैं जो आप यंग्स्टर्स कर सकते हैं और आपको करने चाहिए कितनी किसम के दावे हैं आप जब जाएंगे तो आपको का जाएगा कि यह बड़ा पॉपुलेट्टेड है और काम शामी पर कोई नहीं है लेकिन आप देखेंगे कि यह जो लौ लेस्ट मौश्रा है हमारा है कि नहीं है तो जहां पर लौ लेस्टनेस है उसका रिड्रेसल भी होगा वी जो सी भी वेर देज़ा इंफ्रेंटमेंट उफ्राइट देरीज रेमेडी और एड देर अलौ फिलेंट सोफ राइड एक बंदे ने अकसर आप देखते हैं आप किसी महले में कलूनी में तो उस मेंने क्या किया है उसने अपना घार कंस्ट्रक्ट कर रहा है और उसमें जो बजरी का पर है वो सड़क भी लगा दिया है अब अब क्या करें सोच में पढ़गे की करिए हमने तो पी समझ नहीं आ रही क्या करें एक तो यह आपके वाली सब दलील थी कि वो फैसला तो होना कोई नी सिवल कोड भी क्या करना जाए वो लड़ाई भी लागे जाएगी लादा से लेक ताइपस और पास है वीस मिनट तो आइपस ऑफ केसिज इन सिवल इटिगेशन अब यह ताइपस इसके नीचे मैंने इंटेंशनली वर्ड एग्जैंपल लिख यह इसलिए कि यह ताइपस जो है वो सारी की सारी मैं आपको बता नहीं सकता यह सो भी हो सकती हैं पांच सो भी हो सकती हैं हजार भी हो सकती हैं सवाल आप मेंसे करूंगा मैं आप लोंगो हमें कितनी टाइपस का पता है आपको अगर कोई आप मेंसे प्रैक्टिसिंग भी है प्रैक्टिसिंग है कोई आप है मेंडम कितनी टाइप केसिज आपको पता ह है यह लिखे हैं सामने एक तो सूरी घवरी हो गया डेक्लेरेशन का पता स्पेशिट पर फॉारमस का पता है और सक्सेश्शन का पता है पार्टिशन का पता है और इंजंचन का पता है और खत्म हो गए आप आ जाते हैं तो Script इन ही से शुरू कर ले यह तो अब यह सेकिंड जो आपने लिस्ट बनानी है अपने पास फॉर्मूला अपना रेजिस्टर जो सिवल का बनाना है वह इस तरह से बनाना आप यह वाल सीरियल नंबर सबस्टांटिव लौ जिसमें कोई राइट आपको दिया गया हो और वेर दिर इस राइट देर इस रेमेड कर दिये गए रिकवरी हम कर सकते हैं पुझेशन की दो तरीकों से सेक्शन आठ में भी नौ में भी मूवेबल प्रॉपर्टी की भी मूवेबल प्रॉपर्टी की भी कॉंट्रेक्ट की स्पैस्टिप परफॉर्मस करवा सकते हैं ठीक है जी इंस्ट्रुमेंट की कि अब कॉंट्रैक्ट में आप डैमेज़ भी क्लेम कर सकते हैं नहीं कर सकते हैं हैं चट्रेशिकन् कॉंट्रैक्ट में ले सकते हैं वो हो, कांट्रैक्ट में भी को सकती है ने, बेसिज उसकी कांट्रैक्ट ही होगी कोई, ले सकते हैं, फर्ज करें किसी एक आर्टिस्ट ने मेरे साथ कांट्रैक्ट ये कर लिया, कि मैं आपके स्टेज ड्रामे में पर्फॉर्म करूँगा, ठीक है, अब नहीं कर रहा है, और स सर्विस तो इन फॉर्स नहीं हो सकती है, पर्सनल सर्विस तो इन फॉर्स नहीं हो सकती है, जो तो बासमेंगे अब यह ब्रीच करेगा तो कंटेंट में भी आजेगा और प्रोसीडिंग्स भी चलेगा अब इस तरह के बहुत सारे एक्रिमेंट्स होते हैं सर्विस के रिए आप पांच साल मेरे पास काम करेंगे इस पांच साल के एरसे में आप कहीं पर भी और काम नहीं करते हैं ठीक है के इंफर्मेशन टेकनोलोजी में कोई बता है रिटेंग वजारा पराकी है उनके साथ अक्सर इस तरह के कांट्रेक्स होते हैं क्यों सर होते हैं हैं तो यह चल रहा है तो हो सकते हैं आप कर सकते हैं आगे निगोशियाबल इंस्ट्रुमेंट की बेस पे नादर हुंडी है को इस तरह का और डाकिमेंट कर सकते हैं कर सकते हैं अच्छा प्रियम्शन का आप दावा कर सकते हैं वह कहां से लेते हैं प्रियम्शन का दावा प्रियम्शन के लौस है नाइंटी नाइंटी वन कदी प्रियम्शन एक्ट पंजाब प्रियम्शन एक्ट ऐस उसको किसने अख्तियार दी है यह हो सकते कि मुझे टैंप्रेरी जो है वो हाँ अब एड़्जस्ट्मेंट मौश्रे के अंदर किया है यह स्लाइड सी लाइन है कि अभी वो समान उतार रहे हैं ट्रक खड़ा है तो आप जिस वी आए मैं परदाश करूँ है तो समान उतार हैं और अगर वो पर्मिन ट्रक खड़ा कर दें आपकी गली के अंदर फिर दोनों चीज़ों में फरक है ना तो पहली पर तो आपका अब्जैक्शन जो है वो इंटर्टेन नी किया जाना चाहिए लेकिन दूसरी पर दूसरी पर होना चाहिए ना होता क्यों नहीं है क्यों नही है उन्होंने भी बनाया वह बाइर गाड़ी खड़ी करते हैं ठीक है आप एतराज ले के यह मेरे दरस्ते में गाड़ी कर देता है यह भी तो बाइर खड़ी करता है तो परसन कमिंग तो दे कोड मस्ट काम विदे यह ओवर हॉल एक कंप्लीट पैकेज है जो सिवल लौ में आपने देखना है ठीक है आगे चलें थोड़ा साब अब यह जो जिसके परपस के लिए मैंने आपको कहा था कि बेर एक्साब जरूर लेकर है यह आप अपैंडेक्स खोल लीजिए यह शेडियूल वान का सी पीसी में अपैंडेक्स से अब देखें कितने किसम के अब अल्टिमेंट जुर्स्टिक्शन की भी यह एक इग्जैम्पल है कि हमें पता था कितने दावों का साथ आठ का ऐसे यह ना जो पहले पेज़ बे मैंने 11 दावे लिखे हैं न यहीं इस परपस से लिखें कि तकरीब यह ग्यारा दावे जो है वो 90 परसंट हमारी कोर्स में यह चल रहा है 90 यहीं है 95 परसंट भी कह सकने हैं अब इससे आगए आ रहे हैं क्या सिरफ यही दावे हैं इतने सह यह बस पिर section 9 फिर उसको कहना कि इस इस दी कोट अफ अफ इल्टिमेट जुरिस्टिक्शन और दावे सिरफ नौ यह दास यह पंद्रह यह बीस बस फत्म इल्टीमेट इतना बड़ा वर्ड दे दिया इसको इल्टीमेट जुरिस्टिक्शन पेरंटल कोट फलानी तमकान और दावे सिरफ 12 कि सीपीची में आपको फॉर्म देखे उस वक्त में समझाया था 1908 अपैंडिक्स खोल लिए सबने सब अब इसके अंदर देखिए जरा अगर सबने खोल लिया है तो अपैंडिक्स यह टाइटल देखिए प्लीडिंग्स नजर आ रहें प्लीडिंग्स नजर अब दो डिस्क्रिप्शन ऑफ पार्टीज ऐसे यह था ऐसे है थ्री देखें थ्री क्या लिखा हुगा है प्लीड अर्जी दावे ऐसे है ऐसे है अब यह जी दावे कितने लिखें है नमबर वान मनी लैंट यह बारा नमबर पर लिखें मैंने दूसरा मनी ओवर पेड़ तीसरा गुड्स सोल्ड एड फिक्स्ट प्राइस एंड डिलिवर्ड पैसे वापस नहीं किये लिखें हुए हैं यह इस तरह आप चलते जाएं और आपको यह पचास के करीब दावे कितने हैं पचास के करीब दावे 49 टु बैरी स्पैसिफिक 49 दावे उन्चास दावों के कYK आपको चीपई सी परवाइड कर रही हैं क्टने गचास और इसका रूल यह है कि यह पैंडेक्स यू juos किया जा सकता है य्यूज किया जा सकता है पैंडिक्स को या इसकोमेंड भी किया जा सकता है कि अज़ें कि क्या section 9 जो है isn't that a living organism जी isn't it a living organism जिन्दा नहीं है आज भी section 9 नहीं जिन्दा, जो जो कहते हैं नहीं जिन्दा वो दरह हात खड़ा करे है जो जो कह रहे हैं जिन्दा है वो दरहा आठ खड़ा करें confidence तो चेक करें जरह और बाकी कह रहे हैं निउट्रल्स हैं? दस बारे निउट्रल्स काम भी निगले हो इतरी ज्याद है नहीं है अच्छा मुझे यह बताएं सेक्षिन नाइन यह कह रहा है कि हर वो दावा चलेगा हर वो दावा चलेगा जो सिवलने चल्गा होगा ऐसे ही है जी यहां तक कि उस पे कोई एक्सप्रेस बार हो फिर नहीं सुनेंगे इंपलाइट बार हो फिर नहीं सुनेंगे या जर्नल या स्पेशल लॉव मुझूद हो तो नहीं सुनेंगे की कह दी? यहीं कह रहा है अब वार्ज बढ़ती जा रही है पहले फैमिली लॉव भी सिवल कोट सुनती थी फिर फैमिली लॉव आ गया तो बार लग गई सिवल कोट पे एक कैटेगरी निकाल दी फिर पहले बैंकिंग कोट भी सारी सिवल कोट सुनती थी बैंकिंग सिवल कोट सुनती थी ना तो बैंकिंग कोट हमने बना दी तो फिर पर एक और बार लगा दी हमने बैंकिंग के सारे मैट्रे उधर निकल गए। फिर सुईगेस के सारे मैट्रेस जो हैं मो सिवल कोट सुनती थी बड़े असानी से हम जागे स्टे和 ले लेते थे ऐसी ये तो एक और बार आ गई तो यह काम हो रहे हैं ज्यादा भी होते होंगे एक बंदा है उसने सोशल मीडिया पर आपकी तस्वीर लगा दिया क्या करें इसको सब्सक्राइब कर सकते हैं यह जैसे जैसे दावे इसमें से निकल रहे हैं वैसे जो मौडरन टेकनीक्स हैं वो इसमें दावे एड़ करती जा रही हैं हमने सिर्फ देखना है कौन सी चीज एड़ हो सकती है कौन सी चीज सिवल नेचर की है एक आपका फर्स करें आपने शादी पर कैमरामेन को हायर कर लिया कभी आपने सोच है उसके पास आपकी वीडियोज हैं आपसे कुछ आपकी पूछ नहीं कैव आपको पता ही नहीं करना क्या यह पैर ऐसाहह आपको सिवल कोड़ चौकि अपकी अधर के बगईर स्थोरीं के आपके प्रॉपर्विट के इस्त वार्श का इस तमाल की है जब वो और अन्हें ने कहा था नश पर आप इस चीज की फिकर ना करें जब वो कहे का तो यह ताइम प्लेस उस तो इसने थाइब करना किसके सामने प्लेस कि और दो इस्व प्रकुल टीक है बिलकुल ठीख है देखें मिस्यूस करे जाना मैलाफाइड ही नहीं होने ही और लायर की दरमाग में तो बिलकुल नहीं होने चींडि यह एक साइड नहीं होने लिए इस तरह को अब graveyard Moo A मैंने जो मिसाल दी क्या गलती क्या ये civil दावा न नहीं बनता क्या नहीं बनता यह दावा से बनता क्या कंपंसेशन नहीं बनती है इसी तरह और बड़े मामला था है section 9 evolve करता जा रहा है यह आपको जो मैंने 49 दावे बताएं न सीपीची में इनको आपने जाके पढ़ना है पचास इन में से कई 1908 में थे आज वो नहीं है जैसे रेंट का भी इसमें लिखा हुआ है और रेंट का आज आपके पास ट्राइबुनल अलैदा से है तो उसको निकाल दें और एड़ करते जाएं कोई भी दावाद कोई भी सिवल नेचर का राइड वो आप इंटर्टेन कर स इसके बाद अब यह सारे अपैंडीक से कुछ मैंने लिखे हैं यह आप इसको देख लें दिसार तिल ठर्टी थर्टी-Nine और तो इन यह. एक और चीज़ उम्हाब कर जाहिए एक यह करनी चाहिए कि जाहिए मिस्टर ए थे और उन्होंने दावा दायर किया एड ही डाइड में ने करेंगे लाए कुछ हैं प्लेंट बेरे अच्छुरच है करेंगे अच्छ रहे के प्लेंट करें तो हुआ मैंड करेंगे फिर ऑफ दापक्र यह देखें ताइटल उसके नीचे डिस्क्रिप्शन आफ पार्टीस इन पर्टिकलर केस इसको मेंड करेंगे भाई जो डिस्क्रिप्शन आफ पार्टीस को इसका मेंडमेंड आफ प्लेंट से तालू की नहीं है प्लेंट तो स्टार्ड हो दिया पैराग्राफ नंबर वान से ये देखने फॉर्मेट इसी तरह लिखा हुआ है जिसने पहली दफ़ा प्लेंट बनाई थी इससे देखके बनाई थी उसके बाद प्लीडिंग्स की किताबें और वो ये वो आप उसको देखें मेरा आपको मश् सब्सक्राइब कर सकते हैं अब प्लेंट उसका एक फॉर्मेट मैंने आपके सामने रख दिया आप लोग ने आप तक देख लिया होगा यह उसी तरह से चल रहा है सबसे पहले इंगी कोर्ट ऑफ लेंट सिनेर शिवल जैज वो जो डिस्टिक्ट होगी जुर्स्टिक्शन ह फिर उसके बाद पार्टीज है उसके बाद एक टाइटल हम हैड़ देते हैं सब्जेक्ट मेंखर का और फिर प्लेंग प्लेंग तरी यह की शूट है एक ये भर जिने चाहिए इसक़्रोब में ने चाहिए यह जो पॉर्वर्ट कर तो आज वैज बेहिग दिया था सभाओ मैं दोबारा करवाते हैं यह इतनी फॉर्म्स हैं मेरा मश्वरा यह है आज आप जब यहां से जाएं तो अगर बार्वकिशन कोर्स में आपको बस टाइम है तो यह जो फॉर्टी नाइन प्लेंट्स हैं यह पढ़ें आपका सेक्शन नाइन की बाबच जो कॉंसेप्ट है वो इसको इस्तमाल किया है और फॉर्चनेटली या अनफॉर्चनेटली आप हैंसम भी लग रहे हैं तो आप खुश होने की बजाए आप अगर उसको बरदाश नहीं करते कि इसने क्यों मेरी यह तस्वीर शेयर की तो यू हैव रहमेडी वेरी सिविलाइज रहमेडी कि आप को समझें नहीं बात हैं तो देखें अगर फर्ज करने आपने किसी को पैसे दिये थे अब जर्म साल सुन लें कंजिमर लॉइज देर कंजिमर लॉइज देर आपने किसी को सर्विस के कोई काम कहा और आपने उसने आपके इलावा सारी तस्वीरें चीख एच दी हैं तो सर्विस का डिफेक्ट तो है नगर तो उसके बाद आपको शाइब किसी प्लीडिंग की जुरुत पड़ें पचास के क्रीग प्लेंट और बड़ी सिंपल फॉर एग्जेंपल आपने किसी से पैसे वापस लेने तो पहला पहला आपको मिट आपने लिखना गया अच पहले हैं तो उसके मताबि क्या लिखना है मटीरिल फैक्ट अंड दी अविडेंस मोटीरियल फैक्ट क्या है कि फलान टाइन पर फुलाने बन्देने मेरे से कितने पैसे लिए कोई भी अमाउंट दस लाकर लिया दूसरा मटीजियल फैक्ट क्या है अब मुझे यह वापस कर रहा है तीसरा material fact क्या है prayer मेरी कि मैं मुझे इससे यह पैसे वापस लेग दें डिस इस और प्लेंट इट कैन भी वन पेजर प्रस्टेंग जिए डिगल नोटस सेक्शन 28 है स्पेस्पिक उसका consumer law का आपने manufacturer को यह जो आपको सर्विस प्रोवाइडर है आपने उसको नोटस देना manufacturer को यह सर्विस प्रोवाइडर को ठीक है नोटस यह है कि आप मेरा यह नुक्सान हुआ है यह मेरा नुक्सान हुआ है इसको आप इस तरह से पूरा कर दें अदर्वाइज आइल भी आप्टिंग लॉसूट ठीक है जी यह प्लेंट यंड हो गई अब एक बात जो इसमें एड है वाट शुट भी टेक लिस्ट भी धी प्लेंट अब लिखनी है इसरी अपने फैस के इसाप से तो चेखली स्थ कॉन सी हो सकती है चेखलीस यह वाली जो मैंने चेखलीस्ट आपके सामने रखी है यह यह हाइई-को और अथोराइज्ट परसन साइंड बड़ी पार्टी तो साइंड वेरिफिकेशन यह सारे का सारा तीन जगा पर लिखी है यह सारी चीज़ें तीन जगा और सिक्स सेवन और एट कि उसके साथ और लुए जबिए और गश्च होति पर दांच के तुब युद्र ग्युवफ्य एक पहले प्रेंट पेच अनगा फिरन आस अनगेड पेशकर रहे और बीज़ें फिरन ओफ में पेश कर लाइन खी दस्ता विजाब पेश करना अब्स में और यौ जया गया यह फॉर्म फॉर लाजमी लगाना है अब दस्ताविजात इन हिसार फर्दिन इसार वो तमाब दस्ताविजात उसमें आपने लिखने हैं जिन पर मैं इसार कर रहा हूं लेकिन मेरे कबजे में नहीं है फॉर एक्जैमबल रेविन्यू का रिकॉर्ड है इंतका तो मेरे पास तो औरिजिनल उसकी कारवई नहीं होगी उसका कस्टोडियन कौन है तो जीलदर होगा रिकॉर्ड रूम वाले होंगे तो प्रवास नहीं है ना तो आपने उस एविडेंस को फर्दिन सार में लिखना है फिर उसके साथ आप जो लेटेस्ट अमेंडमेंट आई आपने समंस समंस अटैच करने नोटिस इस नहीं दावे में कभी भी नोटिस का कोई आडर यह नहीं है समंस हैं और समंस का एक अगर समंस उस पे तामील होगी वो डिफेंडेंट पड़ेगा तो आपकी बात जो है वो सुनिदेगा वो वाला हास फॉर्मेट दाने जी इसी तरह चेक लिस्ट जो है वो रिटन स्टेटमेंट में है यह उड़्दू में है मैं जफरवाल में पोस्टेड था उस वक्त अम परदीने सार भी लगाएंगे फर्द पेशकर्दा भी लगाएंगे समंस नहीं लगाएंगे अगर कोई डिफेंडेंट माइनर है तो उसका आप बताएंगे खीगे जी एनी क्वेस्टेंस फॉम पार्टिस्पेंट से प्रेंस उफ प्रेंस आपने मुझे इन्वाइट किया आपने पढ़ाया था जबर्दस्ता किक्सी कोई सवाल ही नहीं यहां को की समझ नहीं आई प्रेंट के वाले से देखें सारी चीज़ें लिखी पड़ी है नो दिजाज नो दिलॉड नो दिफैट तो नो दिजाज तो बेसिकली आपने साई की देखनी है जाई साब की कौन सी बात किस वक्त वक्त वाप की सुना चाहरे एं कौन सी बात को किश वक्त नहीं सुना चाहरे उसको वाइड करें इस पे तो जो सीनियर लॉयर्स हैं उनकी भेशमार आप वीडियो अवेलेबल बल है उनकी ग्लेड़न सब्सक्राइब कि अप्जेक्शन प्टिशन जो है ना बाद यह है कि हमने कहीं चीजों का स्कोप बढ़ा दिया कहीं का कम कर दिया जैसे भी हमने मेरे ख्याल है मेरे आने से पहले आप सिवल को कुछ और समझते होंगे और सेक्शन नाइन पढ़ने के पाद आपका सिवल कोड़ की बापद जो है वो कॉंसेप्ट चेंज हो गया होगा इसी तरह कुछ चीजों का हमने और कर लिया अब कुछ एग्जीक्शन के कुछ रूल है उसमें रूल है कि कोई प्रसीडिंग एग्जीक्विशन में की तो आयम अग्रीवट अफ दैट प्रस श्बारिक्शन लाइक करती यह नहीं मैं कह सकता और देखें घमी तर पर औजक्षिंग कर सisions से पीछे किया ऑन उस पर मैं एक आखना सब्सक्वर तो इस्टेदार के निए इसके उपर तमाम दोस्तों की एसिस्टेंस के लिए हमने अधनान भाई का नंबर भी लिखता हूं बिल्कु ठीक प्रॉबलम है हम सब की यह इसका एक स्लूशन है बढ़ाच्छा इसका एक स्लूशन है बढ़ाच्छा इसको अगरा मैं सिंपल आक्त कहूं तो फिर यह गलत होजेगा पुछ अगर इसको मैं सिर्फ सिर्फ सी पी सी कहूं तो यह गलत होजेगा यह वो वर्ड्स हैं यह अलिफ से लेके यह तक यह वह वाले अलफाज हैं जिसको पार्लिमेंट ने कानून साजी की है कानून बनाया था अलिफ से लेके यह तक इसमें किसी का कोई उपिनियन शामिल नही है जब किसी का कोई अपिनियन शामिल ना हो इसको अम बेर एक्ट कहलेते हैं सिरफ लौ जैसे बेर फुटेट नंगे पाऊं तो यह सिर्फ लौ है अब इसको तो आपको जरूर पढ़ना चाहिए असानी के जिए जिए मैं अपना फॉर्मूला बताता हूं सारे का डिफरेंट पंजाबर कॉंसल के वेलिबल तो आप इंग्लिश के साथ उर्दू वाला बेरेक्ट भी ले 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 और एक दफ़ा इंग्लिश पढ़ने एक दफ़ा उर्दू पढ़ने तो नाइंटी नाइन परसन आपके क्वेस्टन जो हैं जो जो बेसिक लौ के अब मैं प्रॉपोजि मैंने तो जितना ये जो वो कॉंस्टुशनल मैटर्स में बहुत जादा है मुझे तो ये कंप्लीट पैकेज लगता है सी आर्पी सीवी और सीपी सीवी और मैंने तो कभी नहीं का ये और्फोडॉक्स हो गया बड़ा पुराना है इसमें लिविंग मैकनिजम मौजूद है आज भी मौजूद है इसको थोड़ा सा अगर हम अमेंड कर लें थोड़ा इस्तमाल कर लें देखिए ना गाड़ी हमने जो आपने सबसे पहले वह सरू पहले कार में सबसे पहली जो कार में फैक्चर हुई थी आपने उसकी शेप देखिए आपके जहन में आगी ना आगी पतले पतले टायर होंगे इस तरह की गाड़ी होगी वल्ड वार के टाइम पर बने और आज की कार देखें जरा है तो कारी ना चार पांच ही लोग बैठ रहे हैं लेकिन वक्त के साथ-साथ हमने उसको क्या किया है रिफाइन किया जदीर मोटर लगा दी जदीर सीटिंग हम पर देल सीट में शुप्रिया दाद करोंगा दनान भाई के उन्होंने इतना जादा टाइम दिया चाल कोट से हमारे लिए खास्ता और क्यों पर आए भी और हमारे लिए ओनर है कि उन्होंने यहां पर आके लेक्षिट दिया इनको मुक्तलिफ ताइम के पर दुबारा भी इंशाला तंग करते रहेंगा आपको यूपांट साथिस्वाक्टिया इस वाल सर्थ थैंक यूवर मच्छ पूर यूर ताइम हमारे लिए बहुत बढ़ा होना ना ना जा थाए अप सर एक सेकंड आवन दो